नमस्कार दोस्तों, lakshman classes में आपका स्वागत है। आज हम एमएससी का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आए हैं और हाँ, ये वीडियो एमएससी केमिस्ट्री वालों के लिए है। एमएससी और बीएससी और 11th class में भी काम आएगी वीडियो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं कि यहाँ पे conjugation kya hota hai और conjugation compound क्या होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है जानना, अगर आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री समझना चाहते हो तो इस टॉपिक को समझना भी जरूरी है। तो ध्यान दीजिए, जब किसी भी, समझ लीजिए पहले, जब किसी ऑर्गेनिक Compound या ऑर्गेनिक हाइड्रोकार्बन में अल्टरनेट पोजीशन पर पाई बॉन्ड, देखो जब अल्टरनेट पोजीशन पर पाई बॉन्ड और sigma bond, pi bond sigma bond दिए हों, ठीक है ना। कहने का मतलब यह है अल्टरनेट मतलब क्रमागत रूप से पहले पाई बॉन्ड फिर सिग्मा बॉन्ड फिर पाई बॉन्ड फिर सिग्मा बॉन्ड, पाई बॉन्ड फिर सिग्मा बॉन्ड, इस टाइप से दिया हो तो वो कहलाता है conjugation, ठीक है। तो इसमें बहुत सारी कंडीशंस हैं, या तो इस टाइप से दिया हो या मैं और भी कंडीशंस आपको बताता हूँ, इसके अलावा भी और कंडीशंस हैं। देखो क्रमागत रूप से पाई बॉन्ड और सिग्मा बॉन्ड, पहली कंडीशन तो ये है, ठीक है, और पाई बॉन्ड पॉजिटिव चार्ज या पाई बॉन्ड निगेटिव चार्ज या पाई बॉन्ड और ऑड इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना। अगर ऐसा कहीं दिया है अल्टरनेटिव क्रम में तो वहाँ पर उस क्रम को हम कहते हैं conjugation, ठीक है। तो क्या है ज़रा विस्तार समझिएगा, एग्जाम्पल भी दूंगा आपके लिए, बने रहिए इस वीडियो में, बहुत ही मज़ा आने वाला है आपको, ठीक है। तो समझिएगा ज़रा, जब किसी ऑर्गेनिक Compound या ऑर्गेनिक हाइड्रोकार्बन में अल्टरनेट पोजीशन पर पाई बॉन्ड पॉजिटिव चार्ज या नेगेटिव चार्ज या सिग्मा बॉन्ड या लोन पेयर या ऑड इलेक्ट्रॉन होते हैं, तब इस प्रकार के conjugation compound, तो इस प्रकार के Compound को क्या कहते हैं, conjugation compound कहते हैं, ठीक है। और इस अल्टरनेटिव पोजीशन को हम क्या बोलते हैं, conjugation पोजीशन बोलते हैं। क्या कहलाते हैं, conjugation पोजीशन कहते हैं इसको, ठीक है ना। और इस घटना को क्या बोलते हैं, conjugation कहते हैं, ओके। तो ये conjugation का मैंने एग्जाम्पल दिया है, देखो जरा, डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड का मतलब क्या है यहाँ पर, डबल बॉन्ड का मतलब पहला सिंगल बॉन्ड फिर पाई बॉन्ड फिर सिंगल बॉन्ड, ठीक है। ये देखो ऊपर वाला सिग्मा कहलाता है, नीचे वाला पाई। तो देखो यहाँ से देखो पाई सिग्मा, ठीक है, पाई, ठीक है, क्रम से हैं, तो ये क्या कहलाएगा, ये, ये कहलाएगा आपका conjugation पोजीशन, ठीक है। इस घटना को हम क्या बोलते हैं, conjugation कहते हैं, ठीक है ना। अब conjugation पोजीशन, ये तो conjugation हो गया, अब conjugation पोजीशन किसे कहेंगे, ध्यान दीजिए। हम क्या काम करते हैं कि हम इस पे नंबर डाल लेते हैं, देखो वन टू थ्री फोर, तो जो ऑड नंबर होते हैं, देखो ऑड नंबर जहाँ पे आ रहे हैं उसको हम बोलते हैं पोजीशन, ठीक है, क्या बोलते हैं उसको हम, पोजीशन बोलते हैं, conjugation पोजीशन, ठीक है। तो conjugation पोजीशन के बारे में लिख रखा है, conjugation compound में जो ऑड नंबर होते हैं उन्हें conjugation पोजीशन कहते हैं। जैसे इसमें क्या है, वन और थ्री क्या है, conjugation पोजीशन है। वन और थ्री क्या है, conjugation पोजीशन है। ठीक है, तो conjugation के बहुत सारे हम एग्जाम्पल देखते हैं ना, क्लियर करके समझिएगा, अच्छे से समझिएगा, जल्दबाजी में ना रहिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा लास्ट तक, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है ना। देखिए conjugation के एग्जाम्पल, तो यहाँ पर एग्जाम्पल में ध्यान देंगे, देखो C H two double bond फिर सी एच, कहने मतलब यहाँ पर देखो, यहाँ पे तो सिग्मा और ये पाई, फिर सिग्मा, यहाँ पे सिग्मा और पाई। ध्यान दें डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड, मतलब पाई इलेक्ट्रॉन, देखो double bond single bond, double bond single bond, double bond और फिर ऐसा। कहने का मतलब यहाँ पे जो है अल्टरनेटिव बॉन्ड चल रहे हैं, डबल और सिंगल, कहने का मतलब सिग्मा और पाई या पाई सिग्मा, पाई सिग्मा, इस तरह चल रहा है, तो यहाँ पे conjugation है। ठीक है, अब conjugation पोजीशन की बात करें, conjugation पोजीशन यहाँ पे क्या है, तो देखिएगा यहाँ पर नंबर देखिएगा one three five, one three five यहाँ पे conjugation पोजीशन है। ठीक है, इस एग्जाम्पल में देखेंगे डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यहाँ पर पाई इलेक्ट्रॉन है और सिग्मा बॉन्ड है, तो दोनों क्या है, क्रमागत रूप से हैं, तो ये conjugation पोजीशन कहला, conjugation कहलाएगी, घटना क्या कहलाएगी, conjugation कहलाएगी। ये भी conjugation घटना है, क्योंकि मैंने बताया था आपको पाई इलेक्ट्रॉन या पाई बॉन्ड और निगेटिव चार्ज, ये क्या होते हैं, क्या होती है ये कंडीशन, ये होती है आपके conjugation की कंडीशन होती है। तो बहुत सारे मैंने एग्जाम्पल यहाँ पे लिख रखे हैं, तो आप देख सकते हैं। ठीक है, ये भी conjugation में आएगा, देखो double bond single bond, double bond single bond. ठीक है, तो ये क्रमागत रूप से है, तो ये सब क्या क्या एग्जाम्पल हैं, ये ये सारे के सारे conjugation के एग्जाम्पल मैंने बहुत सारे लिख रखे हैं। ठीक है, देखो pi electron sigma electron, pi electron sigma electron, ठीक है, क्रमागत रूप से हैं। यहाँ पे देखेंगे पाई सिग्मा पाई सिग्मा, ठीक है, और, और देखो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज भी है, तो ये सब ये क्या है, ये सारे के सारे जो एग्जाम्पल हैं ये सब conjugation के एग्जाम्पल दे रखे हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ के बारे में, प्रॉपर्टीज़ ऑफ conjugation compound. ठीक है ना, तो देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये समझना। देखो यदि पाई बॉन्ड conjugation पोजीशन पर एक से अधिक हो, कैसे हो, यदि पाई बॉन्ड conjugation पोजीशन पर एक से अधिक हो तो केवल एक पाई बॉन्ड ही कंसीडर करते हैं। ठीक है ना, तो इसको जरा समझेंगे एग्जाम्पल से। देखो conjugation पोजीशन पर ध्यान दें, देखो एक दो तीन और चार, तो conjugation पोजीशन क्या है यहाँ पर, एक और तीन, तो conjugation एक जो पोजीशन है वहाँ पर कितने बॉन्ड है यहाँ पर, देखो एक और डबल पाई है, तो यहाँ पर सिर्फ एक पाई ही कंसीडर करेंगे। कितनी पाई, ओनली एक पाई ही कंसीडर करेंगे। क्लियर, क्लियर हुआ आपका। दूसरी प्रॉपर्टी देखते हैं, दूसरी प्रॉपर्टी में क्या है, यदि conjugation पोजीशन पर अगर बहुत सारे लोन पेयर हों तो मात्र एक ही लोन पेयर कंसिडर करेंगे। देखो यहाँ पर देखो वन टू थ्री, तो conjugation पोजीशन क्या है, थ्री है, तो यहाँ पर दो लोन पेयर हैं तो दो में से हम खाली एक लोन पेयर ही कंजे-, अ, हम सब कंसिडर करेंगे, ठीक है ना। देखो if lone pair more than one present in conjugation position then only one lone pair consider in the conjugation position, ठीक है ना। अगर बहुत सारे लोन पेयर हो conjugation पोजीशन पर तो सिर्फ एक ही लोन पेयर आप कंसीडर करेंगे या मानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे इस एग्जाम्पल में देखेंगे ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है, मैं आपको समझा चुका हूँ। देखो सिग्मा पहला वाला क्या है, सिग्मा, फिर पाई और फिर पाई, तो यहाँ पे मात्र एक पाई ही यहाँ पे कंसीडर करेंगे क्योंकि यहाँ पर conjugation पोजीशन पर ये है, ठीक है। तो यहाँ पोजीशन एक पर ओनली वन पाई बॉन्ड ही कंसीडर करेंगे, जैसा कि मैंने आपको यहाँ समझा रखा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो यहाँ पर ये एग्जाम्पल भी दे दिया गया है। देखो एक दो और तीस, तीसरे नंबर पे आ रहा है, तो conjugation पोजीशन पर दो दो लोन पेयर, तो यहाँ पे एक लोन पेयर ही कंसीडर करेंगे, ठीक है। यहाँ ओनली लोन पेयर कंसीडर करते हैं, कितने, एक, ओनली एक लिखा होना चाहिए, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया, ठीक है। If conjugation position पर पाई बॉन्ड और सिग्मा बॉन्ड या निगेटिव चार्ज है तब पाई बॉन्ड को कंसीडर करते हैं, ठीक है। जब समझो इन चीज़ों को, देखो हम conjugation पोजीशन देखते हैं, देखो ये हो गई conjugation पोजीशन और ये हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर देखो सिग्मा है, पाई है, ठीक है, सिग्मा है, यहाँ पर सिग्मा है, पाई है और यहाँ पर ये है। तो अब बात ये कहने वाली है कि यहाँ पर देखो, समझो यहाँ पर conjugation पोजीशन पर यहाँ पर देखो सिग्मा है और पाई है और ये भी है, ठीक है। तो हम किसे माने, हम इसको माने, पॉजिटिव चार्ज को माने या पाई को माने? तो हम पाई को कंसीडर करेंगे। किसे करेंगे, पाई कंसीडर, पॉजिटिव चार्ज को कंसीडर नहीं करेंगे जब दोनों दिए हैं तब। क्लियर। आइए आगे बढ़ते हैं। तो यदि conjugation पोजीशन पर पाई बॉन्ड और ऑड इलेक्ट्रॉन दोनों हो तो हम पाई बॉन्ड को ही कंसीडर करेंगे, ठीक है ना। तो अगर कहीं पर भी ऐसी घटना है और इलेक्ट्रॉन वगैरह दिए हैं तो आप पाई को ही ओनली करेंगे, ठीक है। तो type of the conjugation compound तो कितने प्रकार के होंगे, तो पाई पाई conjugation, ठीक है, पाई पाई conjugation हो सकता है। और पाई पाई conjugation का मतलब ये है, समझिए ज़रा, पाई पाई conjugation का मतलब यहाँ पे क्या है, देखो ऐसा होगा, देखो C double bond C single bond C double bond, देखो तो यहाँ पे क्या है, पाई पाई conjugation चल रहा है, पाई सिग्मा पाई, तो ये पाई पाई conjugation कहलाएगा, ठीक है। और कहीं पर पाई इलेक्ट्रॉन और पॉजिटिव चार्ज होगा तो वो भी conjugation कहलाएगा, कहीं पर पाई इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज होगा, ठीक है। तो इतने प्रकार के conjugation हो सकते हैं, पाई पाई conjugation हो सकता है, पाई और पॉजिटिव चार्ज हो सकता है, पाई नेगेटिव चार्ज हो सकता है, पाई और इलेक्ट्रॉन हो सकता है, और पाई लोन पेयर वाले भी ये conjugation हो सकते हैं, ठीक है ना। वैसे तो आपका टॉपिक कंप्लीट हो चुका है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो समझ लीजिए भाई, ज्ञान की बातें समझने में कुछ ना जा रहा है, बहुत अच्छे से आपको मैंने समझाने की कोशिश की है। देखो ज़रा, Conjugation के लिए कंडीशंस होती हैं कुछ, लोग क्या कंडीशंस होती हैं वो समझा दूंगा अभी मैं आपको, ध्यान दें। देखो कंडीशन फॉर conjugation, conjugation कहाँ होगा, किस कंडीशन में होगा, ये समझना आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखो atoms participate should be planar, जो भी एटम्स हैं किसी भी कार्बन पर, जो भी एटम्स हैं कैसे हैं, वो प्लेनर होने चाहिए, अर्थात एक ही एक ही तल में होने चाहिए, ठीक है। और दूसरा p orbital should be associated with each atom, ठीक है ना, और वहाँ पे पी ऑर्बिटल्स भी प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक है। P orbital should be parallel to the another, मतलब जितने भी पी ऑर्बिटल हैं सब कैसे होने चाहिए, समांतर होने चाहिए एक दूसरे के। मैं समझा दूंगा अभी, ध्यान दो। Lone pair and pi bonds are alternative, क्या लिखा है, lone pair and pi bonds are inter conversion, ठीक है। ये कैसे हैं, ये आपस में अल्टरनेटिव होने चाहिए, ये एक दूसरे में चेंज होते रहने चाहिए, ठीक है। No participate of sigma bond, ठीक है। Position of atom is fixed, और जो एटम्स की पोजीशन वो कैसी होनी चाहिए, फिक्स्ड होनी चाहिए। तो समझेंगे इन बातों को जो लिखी हैं। देखिएगा यहाँ पर ये जो एग्जाम्पल दिया गया, देखो यहाँ पे क्या है, बेंजीन है, यहाँ पे सी है, यहाँ ओ एच है, यहाँ डबल बॉन्ड ओ है, ठीक है ना, और इसमें देखो एन एच थ्री है। तो यहाँ पर देखिएगा जो कार्बन एटम है, इस कार्बन एटम से देखो डबल बॉन्ड है और यहाँ पे ओ एच है, मतलब पाई भी है और यहाँ सिंगल बॉन्ड भी है, लेकिन ये conjugation में नहीं है क्योंकि ये प्लेनर नहीं होते हैं। ये जो है ये, ये प्लेनर नहीं होती हैं, ये एक प्लेन में नहीं होते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर थोड़ा सा याद रखने वाली बात है, देखो यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ ये प्लेन में है और जो ओ एच है ये 90 के एंगल पे बाहर की तरफ होगा, ठीक है, इसलिए ये conjugation में नहीं होगा। कुछ चीज़ें याद करने लायक है जो मैं अभी आपको समझा रहा हूँ, ये कंपटीशन लेवल की चीज़ें हैं, तो ये याद करने लायक है। वैसे एमएससी के हिसाब से इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये आपको नॉलेज होनी चाहिए कि conjugation क्या होगा क्या नहीं होगा। हाँ, एमएससी में कभी-कभी ऑब्जेक्टिव दे देता है और कहता है बताइए कि इनमें कौन-कौन से conjugation होंगे, कौन-कौन से नहीं होंगे, कारण सहित लिखिए, इस टाइप से क्वेश्चन आपको दे दिए जाते हैं। तो ये conjugation में नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ओ एच क्या होता है वो 90 पर होता है, मतलब ये प्लेनर नहीं है, सीधी सीधी बात है। और जबकि ये जो है ये प्लेनर होते हैं, नहीं नहीं ये भी प्लेनर नहीं होता है, इसलिए ये भी conjugation में नहीं होगा। और भी एग्जाम्पल देख लो इसके ज़रा। और देखो यहाँ पर लिखा हुआ है p orbital should be associated with each atom, मतलब प्रत्येक एटम के पास पी ऑर्बिटल्स होना चाहिए और p orbital should be parallel to the another, मतलब टोटल पी ऑर्बिटल्स कैसे हैं, एक दूसरे के समांतर होने चाहिए, ठीक है। जरा समझते हैं इस चीज़ को। देखो जो ऊपर वाला एग्जाम्पल है ये वाला नीचे भी लिखा गया है, देखो डबल एच है तो डबल एच यहाँ बना दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर जो है ये कार्बन, कार्बन के पास देखो ये ऑर्बिटल्स दिखा दिया गया है, ये ऑर्बिटल्स है, ठीक है। उस वाले कार्बन के पास ये वाला ऑर्बिटल्स है, ये ऑर्बिटल्स है, ये ऑर्बिटल्स, ये पी ऑर्बिटल्स हैं सभी के पास। क्या है ये सभी के पास पी ऑर्बिटल्स हैं। तो आपने देखा कि यहाँ का जो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे मान लीजिए इसके पास ये एक इलेक्ट्रॉन है तो ये यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग ये ऐसे होती है इसकी, ठीक है। जब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जाता है तब होता है क्या कि यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। क्या जाता है यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज आता है। देखो यहाँ पे पॉजिटिव, यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है, यहाँ पर स्टेप से इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना। तो जितने भी पी ऑर्बिटल्स हैं ये सब कैसे हैं, समांतर क्रम में हैं, ठीक है। तो आपका भाई ये conjugation टॉपिक बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। और हाँ, एक बात और बता दूं कि ये आपको एमएससी के लिए, बीएससी के लिए और 11th class के लिए सभी में काम करेगा। और एमएससी में ऐसा कहा जाता है कि इंग्लिश में ही लिखना है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। मैंने बहुत सारे प्रोफेसर से बात की और मैंने खुद ही लिखा है, और काफ़ी मेरे दोस्तों ने एमएससी में हिंदी इंग्लिश में मिक्स लिखा और वो पास हो गया। सारी यूनिवर्सिटी में ऐसे चलता है, ठीक है। तो आपके नोट्स बहुत अच्छे बनाए गए हैं, तो आप ये अपनी कॉपी पे लिख सकते हैं। मैं एक बार आपको फिर से दिखा देता हूँ, आप लिख सकते हैं इसको, ठीक है ना। तो वैसे तो आपने देख ही लिए हैं, देखो ये सारा आप नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लो और लिख लेना आराम से, ठीक है। नहीं, बहुत सारे एग्जाम्पल है, बहुत सारे क्लियर कर दिया है मैंने। देखो अगर आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री सीखनी है तो आप समझते हुए चलिए, आपको खाली पढ़ने, आपको खाली पेपर में पास नहीं होना है, आपको समझ के चलना है। तो नोट्स बहुत अच्छे बनाए मैंने, आपको समझ के चल सको, ठीक है। तो ये सारे आप नोट कर लेना जो जो चीज़ें मैंने लिखवाई हैं, आपको बताई हैं। अब बात आती है क्रॉस conjugation की, आखिर क्रॉस conjugation क्या होता है, तो आपको ये नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा क्रॉस conjugation conjugation के बारे में। और ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब तो कर लीजिए और कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, मज़ा आया कि नहीं आया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।